सभी कुछ जैन दोस्तों आप सभी का हार्दिक्स हो गए थे जैन द रियक्शन्स पे आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छ होंगे तो आज जमा आपके लिएक लेक्टेस्ट एक इंट्रोसिंग और एक बहुत ही इंफोर्मेटिव वीडियो लेकर आए हैं जिसमे देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मैं आपके से लेटेस्ट और इंट्रस्टिंग वीडियो लाते रहें तो चलिए तो चलिए यह वीडियो देखते हैं और आंतमें इसके बारे में बात करेंगे जाए हिंद्ध जाब भारत हैं पर तो ौसके भी जो कुछ होता रहा है कई चीज़ें हमने इन्डा सान में बीदेकि हिंद्ध में इसक किसम की इक्स्ट्रिवुइम हमें देखि defence सन हमें देखी और जो इंदूसने उन में तो वो मुझे कहने लगे एंक गही क्या हों रह रहा है doe शेज मुझे क्या मुझे कहते है ये ना एक करन से करना नही लेगा लेकिन पहलेक्व पाकिसेन की बाइस आप में जाने साव हो रहे है अर्दू जी देखेंग एक एक रोख थी है उत शायकल में झाया सा आँ 你 कि 513 जलो पर फिर कि गिए जाफ सादी गशाफ टंत कि अट जमीiran रहो आफार cigarette को सामने आफर करो सामने वाले के अग्साफ करो सब छूछ कि यह टैलोघा oh चलती रही और कुछ भी लेकिन यह आई कि दुनिया में एक चीज समझ में आने लगी है इस लिब्रेलिजम की वज़े से रियक्ष्ण सज्यादा रेगे और लिब्रेलिजम की वज़े से असलियत में हुआ यह है कि existential crisis इस दुनिया में क्रियेट हो गया है जैसे हम आज के दिन एक्स्ट्रेमिजम की बात अकर सिर्फ पाकिस्तान में करें या सिर्फ इंडिया में करें तो हम लोग बहुत गलत होंगे किसी टाइम पर करांची और के आपि हम काबुल की अगर बात करें तो किसी और काबुल को पैरेशेmmि आप शॉथ ऍ oko 11 जी यह जाता है कि आज वहां हाला थेखिए ठीक है हम देख रहे हैं रेडिकलिजम के नाम पर यूरोप भी जल रहा और यूरोप के अंदर भी नीदर लेंड दन्मार्क स्वीड़ेंग बच्पन में पढ़ते ही आपनी UPSC की प्रपेशन में पढ़ते हैं दूसरे एक्जाम की प्रपेशन मे युह क्यों है blij त 2 हो क्या रहा है कि ऊधनी सीड लिब्र इप्रांटिशा से घुकर गुजर रही है इस वजब जब से हमारी और आपकी और अफзд कि खासकर हमारी और आपकी स्थी जो मेडिवियल एज से निकल कर मॉडर्ण जी की तुरा बढ़ रही थी और वो कही ना कही liberalism को support करती हुई नजर आ रही थी उसको भी अब लगने लग गया कि जब वो standard वाली societies अपनी existential crisis से गुजर रही है तो इसका मतलब हमारे जो पुर्खेया हम जो आज तक बात करते रही हैं वो बिल्कुल ठीक है ये as a whole मैं उस liberalism के according बात करना हूँ कि जो आपकी country में भी जियावल हक्त से पहले लोग बात करते थे कि हमें liberal होना चाहिए हमें progressive होना चाहिए और जो हमारे यहाँ पर भी लोग अभी तक यानि 2014 से पहले तक बात करते थे कि हमें भी liberal होना चाहिए हुआ यह है social media ने दुनिया में क्या हो रहा है एक तो वह दिखाना शुरू कर दिया दूसरी तरफ social media ने हर वो चीज बताना शुरू कर दिया हर वो चीज elaborate करना शुरू कर दिया जो कोई भी बोल रहा है चाहे वो sting operation की form में आ रहा है चाहे किसी भी form में आ रहा है किसे आप ऐसे देखिए किसी मौलाना ने एक तहरीर दी वो वीडियो वाइरल होगी ठीक है तो उस्ते क्या हुआ अब तक पहले क्या होता था पहले ये चीज़े अख़बारों के दूप या एक मस्जिद के अंदर जहां वो मौलाना होता था वो उस मस्जिद का उस area पर influence होता था तो कहीं कि अगर ideology जादा liberal है तो वहाँ पर लोग आपको liberal मिलेंगे तो वहाँ इस तरीकी की problem नहीं थी एक आदा मौलाना कुछ पड़ा जादा aggressive होता था तो वहाँ aggressive ideology चलती थी वो भी एक level क्योंकि एक मस्जिद के पास डेड़ दो हजार लोग जादा स्यादा होते थे अब problem क्या आई है problem यह आई है कि हर चीज record हो रही है और हर चीज without any restriction सबके पास मौझूद है तो यह चीज यह तो हो गया एक जिसकी वज़े से हर society में कहीं ना कहीं आपको radicalism बढ़ता हुआ दिखाई देगा चाइना या रशिया जैसी बहुत ही controlled societies को ठोड़ दें तो वाकी हर जगह आपको इस तरीके के radicalism बढ़ता होने से रह जाए अब बात करते पाकिस्तान लेकी मेडम इस तोशल मीडिया का असर पाकिस्तान पर कहीं जादा इसलिए हुआ क्योंकि इसका base पाकिस्तान में जिया Islam के criteria पर judge किया जाएगा and everything is religion यह idea जब दिमाग में बर दिया गया तो वहां से कहीं न कहीं एक extreme form नज़र आई वह base तियार हो किया उस base को और जादा lasting situation के अदर ले जाने का काम यहां पर इस social media ने किया इसमें अमेरिका ने अपनी खूद हाथ से के हैं और रही सही कसर इसको और ज़्यादा extreme में ले जाने का काम अफगान wars ने किया जो कि आपके यहां पर अगर अफगानिस्तान के अंदर कुछ हुआ तो उसका सबसे ज़्यादा मलबा आपकी country के अंदर पड़ा और वह ideological जो एक जो गल जो एक आइडियो लॉजिकल इंपक्त वह बड़ा खतरनाक था आपकी society के लिए और रही सही कसर आप में पर वह ब्लास्फेमी लॉस्ते लेकर हर चीज और उसमें और ज्यादा जिसे कहते हैं आग में घी का काम करना या उसको धदका देना वह था जब आपके य को लोगों को फ्रस्ट्रेट करता है आदमी भूख से मर रहा है आने को रोटी नहीं है प्रॉब्लम्स बहुत जादा है उसके बाद धरम जो है उसका आखरी अथियार बचता है कि या लाह या हे बगवान कुछ मदद कर और जैसे उसे लगता है कि मेरी आखरी उमीद जो है यह आदमी उसके उपर हमला कर रहा है तो वह अग्रेसिव हो जाता है क्योंकि उसे और कुस्तों सोचना सिखाया नहीं गया तो आपके यहां रेडिकलिजम जो है उसके बड़े सारे डैमेंशन्स में से मतलब वह एक्स्ट्रीम पॉर्म में इसलिए पहुंच गया है कि वह सही है गलत है वो है भी यह नहीं है उसे इससे मतलब है कि तुने नाम लिया और मैं तुझे महरूबा पखेंके यह बड़ी खतरनाक सिचुएशन है जिससे आपकी कंट्री इस ताइम पर जूज रही है और रही सही कसर आपके यहां का जो पॉलिटिकल वैक्यूम है उसने कुछ फ्रस्ट्रेशन के लेवल को और ज्यादा बढ़ा रखना है यह नाउमीद सोसाइटी है होपलिसनेस सर चड़कर बोल रही है जो की सड़क के ऊपर अच्छा स्टेट के ऊपर से बरोसा उठ चुका है प्रेंकली बता रहा हूं जब लोग अपने देश के अंदर एक को बिना कुछ सोचे समझे जो कि उसे पढ़ना नहीं आ रहा उनको खुद पढ़ना नहीं आ रहा बस ऐसा है कुछ लिखा हुआ है और ऐसा कुछ लिखा हुआ है जो अर्भी में है और यह पढ़ने की किसीने जैमत नहीं उठाई तो वहां वो फ्रस्टेट हो फ्रस्ट्रे जब उस लड़की से आपके मौलानाओं ने कहा के माफी माधने जबकि उस मौलानाओं में इतनी हिम्मत नहीं थी कि अपने लोगों को बताएं कि भाई ये लड़की गलत नहीं है इस लड़की ने जो कपड़े पहने उस पे वो शब्द लिखा इसका मतलब है हलवाया सुंद इस्टैबलिश्मेंट का क्रेडिबिलिटी लॉस अलग लगवल पर है पॉलिटिकल सिनारियो बिलकुल बरबाद हो चुका है पारलेमेंट के इंदर लड़ाई जगड़ा जो दिखाई दे रहा है वो फ्रस्टेशन का एक नतीजा यो पारलेमेंट में लिखाई और सड़क या उनको उन मौलानाओं पर स्खीज नहीं आई होगी कि मौलाना कम से कम तुम तो बता जेते तुम ने भी गलत क्यों बहुत है और उस गलत की वजह से उस फ्रस्टेशन की वजह से बतलब तरह नाउमीदी जो फैली हुए है उसकी वजह से जो रेडिकलिजम है वह ऐसा च मैडम उठना शुरू हो चुका है बैलेट बॉक्स में दिखाई दे चुका है दोस्तो आशा करता हूं कि वीडियो को अपने अंतर देखा होगा और आरजु कास्मी जी के सवाल और हरी मोह जी के जवाब आपको काफी पसंद आयोंगे जहां पे इन दोनों ने डिसकस किया भारत और पाकिस्तान में जो एक्स्टिमिजम है खासकर अगर हम बात करें जैसे कि आप जानतें कि भारत और पाकिस्तान दोनों ही जगा जो हैं शांती दूद काफी ज़्यादी माइंड सेट के हैं और हर जगाई इन्होंने आतंग मचा रखा है जैसे कि आप जानतें कि य पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी से लेटेस्ट इंट्रोस्टिंग और मज़़तार वीडियो लाते रहें जै हिंद जै भारत